Hello guys, welcome to study search point. आप लोगों का स्वागत है आज के इस वीडियो के अंक में, जिसमें हम उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्तित्व संबंधित अगले व्यक्ति जो है बद्रीदत्त पांडे पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्तित्व के अंतर्गत हमने अपनी पहली वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी है, जिसके अंतर्गत हमने वीरचंद सिंह गढ़वाली पर चर्चा की थी। ठीक है दोस्तों, तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे बद्रीदत्त पांडे पर। दोस्तों, बद्रीदत्त पांडे की बात करें तो बद्रीदत्त पांडे जो है स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी, राजनीतिज्ञ के साथ साथ लेखक और पत्रकारिता से भी जुड़े हुए थे। ठीक है दोस्तों, बद्रीदत्त पांडे का जो जन्म हुआ था वो हुआ था पंद्रह फरवरी अठारह सौ बयासी ईस्वी को। नेक्स्ट दोस्तों, इसके जन्म की बात करें तो जन्म से जो है क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि बद्रीदत्त पांडे अपने आप में एक महत्वपूर्ण जो है व्यक्ति रहे हैं। ठीक है दोस्तों, इनकी मृत्यु की बात करें तो 13 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को इनकी मृत्यु हो गई थी। और इनका जन्म स्थान की बात करें तो इनका जन्म स्थान है कंखल हरिद्वार में। इनके पिता का नाम है विनायक पांडे और पत्नी का नाम है अन्नपूर्णा देवी। दोस्तों, इनके जन्म, जन्म स्थान, मृत्यु, पिता का नाम, पत्नी का नाम, ये तो बहुत ही जो है बारीकी से आपको याद करने होंगे, काफ़ी अच्छे तरीके से याद करने होंगे, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि बद्रीदत्त पांडे जो है बहुत ही एक जो है प्रसिद्ध व्यक्ति रहे हैं। ठीक है दोस्तों, जिन्हें कुमाऊं केसरी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपसे पूछ, पूछा जा सकता है कि निम्न में से जो है बद्रीदत्त पांडे की पत्नी का नाम क्या था या पिता का नाम क्या था, बद्रीदत्त पांडे का जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था या इनकी मृत्यु कब हुई थी, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा आगामी परीक्षाओं में। तो आपको इन चीज़ों को जो है अच्छे से देखना होगा। साथ ही दोस्तों, इनकी बात करें तो बद्रीदत्त पांडे के जो पिता थे विनायक पांडे, ये हरिद्वार में पहले रहते थे। ठीक है दोस्तों, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद जो बद्रीदत्त पांडे थे वो अल्मोड़ा चले गए थे और अल्मोड़ा के बाद वो इलाहाबाद गए और पत्रकारिता से जुड़ गए थे इलाहाबाद में। ठीक है दोस्तों, ये लीडर अखबार के संपादक रहे 1910 ईस्वी तक इलाहाबाद में। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये देहरादून आए और देहरादून में इन ये पत्रकारिता से जुड़ गए थे। ठीक है दोस्तों, 1913 में ये देहरादून में जो है बैरिस्टर बुलाकी राम के कॉस्मोपॉलिटन अखबार में के साथ जुड़ रहे थे। ठीक है दोस्तों, जुड़ गए थे कॉस्मोपॉलिटन, जो कि 1911 में बैरिस्टर बुलाकी राम के द्वारा प्रकाशित किया गया था देहरादून से, इस पत्र से ये जुड़ गए थे। ठीक है दोस्तों, साथ ही बात करें तो बद्रीदत्त पांडे जो है 1905 ईस्वी में बनारस में जो है तिलक से पहली बार मिले थे। तो पूछा जा सकता है कि बद्रीदत्त पांडे जो है तिलक से पहली बार कब मिले थे, तो वो मिले थे बनारस। ठीक है दोस्तों, 1905 में बनारस अधिवेशन हुआ था कांग्रेस के, और उसी अधिवेशन में जो है बद्रीदत्त पांडे ने भाग लिया था और वहीं पर जो है तिलक से पहली बार इनकी मुलाकात होती है।
और बद्रीदत्त पांडे ने जो है तिलक के चार दर्शन किए थे, जिसके उपरांत तिलक ने कहा था कि बद्रीदत्त पांडे ने कहा था कि मानो उनकी चार धाम यात्रा पूर्ण हो गई है। तिलक से मिलने के बाद मानो उनकी चार धाम यात्रा पूरी हो गई है, चार बार उनसे मिल चुके थे, इस कारण उन्होंने ये कथन कहा है। तो पूछा जा सकता है कि निम्न में से किसने कहा था कि तिलक से मिलने के बाद किसने कहा था कि मानो उनकी चार धाम की यात्रा पूर्ण हो गई है, तो वो बद्रीदत्त पांडे ने कहा था। और तिलक से पहली बार कब मिले थे? 1905 ईस्वी में, ये भी महत्वपूर्ण है। ठीक है दोस्तों, साथ ही दोस्तों इलाहाबाद में इन्होंने लीडर अखबार के संपादक रहे हैं 1910 ईस्वी तक। तो पूछा जा सकता है निम्न में से लीडर अखबार के संपादक रहे हैं बद्रीदत्त पांडे, गोविंद बल्लभ पंत, ठीक है, कुछ भी पूछ सकता है। आपको पता होना चाहिए कि लीडर अखबार के संपादक बद्रीदत्त पांडे 1910 ईस्वी तक रहे हैं, जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित होता था। ठीक है तो साथ ही 1913 ईस्वी में अल्मोड़ा अखबार के संपादक बने हैं। ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में अल्मोड़ा अखबार का संपादन, अल्मोड़ा अखबार निकला था। ठीक है, गोविंद बल्लभ पंत के जो है संपादन में, और 1913 में जो है अल्मोड़ा अखबार के संपादक बन गए थे बद्रीदत्त पांडे। ठीक है दोस्तों, 1918 में जो शक्ति समाचार पत्र का संपादन शुरू किया था, क्योंकि 1918 ईस्वी में जो है लोमस पर इन्होंने प्रहार किया था। ठीक है, उनकी कड़ी आलोचना की थी अपने समाचार पत्र में, तो इनके जो है लोमस ने उस पत्र पर प्रतिबंध लगा दिया था। ठीक है दोस्तों, तो 1913 में अल्मोड़ा अखबार के संपादक रहे हैं और 1913 में ही देहरादून में बैरिस्टर बुलाकी राम के कॉस्मोपॉलिटन अखबार के संपादक भी रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो उन्हें जो अल्मोड़ा अखबार निकाला था, अल्मोड़ा अखबार के संपादक बने थे, उससे पहले ही ये देहरादून में बैरिस्टर बुलाकी राम के कॉस्मोपॉलिटन अखबार से जुड़े, जुड़ चुके थे। ठीक है तो इनको जो है पत्रकारिता की एक अच्छी खासी जो है ज्ञान हो गया था, जिस कारण जो 1913 में अल्मोड़ा अखबार के संपादक बन चुके थे। ठीक है दोस्तों, साथ ही दोस्तों 1918 में जो है अल्मोड़ा अखबार के बंद होने के बाद, प्रतिबंध लगने के बाद 1918 में ही इन्होंने अल्मोड़ा से शक्ति समाचार पत्र का संपादन भी शुरू किया था। ठीक है दोस्तों, साथ ही दोस्तों उन्नीस सौ सैंतीस में कुमाऊं का इतिहास इन्होंने एक पुस्तक लिखी है। तो पूछा जा सकता है कि निम्न में से कुमाऊं का इतिहास किसकी पुस्तक है, तो वो बद्रीदत्त पांडे हैं। अब ये नहीं पूछा जाएगा कि कुमाऊं का इतिहास पुस्तक किसकी है, अब कुछ इस टाइप से पूछा जा सकता है कि निम्न में से कुमाऊं का इतिहास पुस्तक बद्रीदत्त पांडे ने कब लिखी थी, तो वो लिखी थी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, तो हर चीज़ से जो है आगे पीछे से आपको देखना होगा कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इन चीज़ों को आपको जानना होगा। ठीक है दोस्तों, साथ ही दोस्तों कुमाऊं में जो है हिंदू मुस्लिम एकता के प्रेरणाता के रूप में भी जाना जाता है बद्रीदत्त पांडे को। ठीक है दोस्तों, कुमाऊं में हिंद, हिंदू मुस्लिम एकता के प्रेरणाता के प्रेरणा की रूप रूप में किसे जाना जाता है? बद्रीदत्त पांडे को। ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है 1921 में बागेश्वर में कुली बेगार संबंधी रजिस्टर नदी में बहा दिए थे। कुली बेगार का अंत क्या था बागेश्वर में? जो है सरयू नदी पर इन्होंने जो है कुली बेगार से संबंधित जितने भी रजिस्टर थे वो बहा दिए थे। ठीक है दोस्तों, वहीं पर उत्तरायणी मेला लगता है। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद उन्हें जो है कुमाऊं केसरी की पदवी और दो स्वर्ण पदक मिले थे। ठीक है दोस्तों, जब इन्होंने जो है यहाँ पर कुली बेगार के रजिस्टर नदी में बहा दिए थे, इसी दौरान उन्हें जो है लोगों ने कुमाऊं केसरी की पदवी और स्वर्ण पदक, दो स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था। ठीक है, और इस दौरान जो डिप्टी कमिश्नर था वो था डाइबिल, डाइबिल। ठीक है दोस्तों, डाइबिल। तो पूछा जा सकता है कि उस दौरान कौन था, तो वो था डाइबी, डाइबिल। ठीक है दोस्तों, और उन्नीस सौ बासठ के आसपास जब भारत का, भारत और चीन का युद्ध हुआ था, उस दौरान इन्होंने जो है ये अपने पदक जो है रक्षा कोष में को समर्पित कर दिए थे। ठीक है दोस्तों, उन्होंने जो है रक्षा कोष को अपने ये स्वर्ण पदक समर्पित कर दिए थे। ठीक है दोस्तों, तो आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से कुमाऊं केसरी किसे कहा जाता है? बद्रीदत्त पांडे को। साथ ही जो है दो स्वर्ण पदक भी इन्हें प्राप्त हुए थे। साथ ही दोस्तों इन्होंने जो है कुमाऊं परिषद के पांचवें अधिवेशन जो कि 1923 ईस्वी में हुआ था, टनकपुर की अध्यक्ष अध्यक्षता में की थी। ठीक है दोस्तों, टनकपुर की अध्यक्षता की थी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि बद्रीदत्त पांडे ने कुमाऊं परिषद के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, तो वो की थी पांचवें अधिवेशन की। और पांचवा अधिवेशन कब हुआ था? 1923 ईस्वी में। कहाँ हुआ था? टनकपुर में। ठीक है दोस्तों, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? बद्रीदत्त पांडे ने। साथ ही दोस्तों बद्रीदत्त पांडे की बात करें तो बद्रीदत्त पांडे ने जो है कुमाऊं कांग्रेस के कुछ अधिवेशन में भाग लिया है। तो पूछा जा सकता है 1905 पे पाँच के बनारस अधिवेशन, 1916 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन, 1917 के कलकत्ता अधिवेशन, 1919 के अमृतसर अधिवेशन में भाग लिया है। और इन्हीं पाँच अधिवेशन, चार अधिवेशन में जो है ये तिलक से इनकी मुलाकात होती है, जिस कारण ये कहते हैं कि जैसे मानो उनकी चारधाम यात्रा पूर्ण हो गई है तिलक से मिलने के उपरांत। ठीक है, तो ज़्यादा क्वेश्चन पूछा भी गया है कि निम्न में से 1905 के बनारस अधिवेशन की जो है निम्न में से कौन शामिल था, तो यह वाला क्वेश्चन अभी हाल ही में जो है किसी पेपर में पूछा गया है यूके ट्रिपल एस के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो उसमें जो है बद्रीदत्त पांडे थे। ठीक है दोस्तों, 1905 के अधिवेशन, 1916 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन, 1917 के कलकत्ता अधिवेशन, 1919 के अमृतसर अधिवेशन में बद्रीदत्त बद्रीदत्त पांडे ने भाग लिया है। साथ ही दोस्तों 1930 में जो है नमक जो आंदोलन चल रहा था गांधी के नेतृत्व में, उसी दौरान जो है बद्रीदत्त पांडे ने जो है नैनीताल में नमक बेचा बेचा गया था। ठीक है दोस्तों, 1930 में जो है बद्रीदत्त पांडे के नेतृत्व में नैनीताल में नमक बेचा गया था। तो पूछा जा सकता है कि निम्न में से जो है 1930 में किसके नेतृत्व में नैनीताल में नमक बेचा बेचा गया था नमक आंदोलन के दौरान, तो वो बेचा गया था बद्रीदत्त पांडे की। ठीक है दोस्तों, इसी ये था हमारा बद्रीदत्त पांडे से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण बिंदु थे उन पर हमने चर्चा कर ली है।
ठीक है दोस्तों, अब हम बात करेंगे नेक्स्ट जो व्यक्ति आएंगे उन पर। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।